हमारे घरों में जो सबसे ज़्यादा अनाज खाया जाता है वो दो अनाज हैं, वो है गेहूं और चावल। लेकिन अब समय आ गया है कि हमें थोड़ा इससे अलग हट के भी सोचना पड़ेगा। उसका रीज़न ये है कि जो गेहूं और चावल है, इसकी वजह से जितनी भी बीमारियां आप देख रहे हैं, चाहे वो डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, हार्ट डिजीज़ है, कैंसर है, किडनी फेलियर है, ये सारी बीमारियां इस वजह से अब होना शुरू हो गई है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में कि कौन सा वो सुपर फूड ग्रेन्स यानी कि कौन सा वो अनाज है जिसके खाने से हम कभी बीमार नहीं पड़ेंगे, हम हमेशा हेल्दी रहेंगे। और अगर हम बीमार हैं, अगर हमारी तबीयत ख़राब है, तो भी उस अनाज के खाने से हम ठीक हो जाएंगे। जी हाँ, आपको लगता है कि ऐसा कोई अनाज है जिसके खाने से आपको किसी भी तरह की क्रॉनिक बीमारी है वो ठीक हो सकती है? ज़रूर। हमने हमारी टीम के साथ हज़ारों पेशेंट ठीक किए हैं इस अनाज से ही, जिनको क्रॉनिक बीमारियां थी और वो बहुत आसानी से, चाहे बुखार से लेकर कैंसर तक की बीमारियां इस अनाज से ठीक हो सकती है। नमस्कार, मैं हूं मानस समर्थ और जैसा मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले हम जानते हैं कि अनाज कितनी तरह के होते हैं। जी हाँ, अनाज कितने प्रकार के होते हैं? तो ये अनाज तीन तरह के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। पहला नेगेटिव ग्रेन्स होते हैं, दूसरा न्यूट्रल ग्रेन्स होते हैं और तीसरा पॉजिटिव ग्रेन्स होते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं नेगेटिव ग्रेन्स के बारे में कि नेगेटिव ग्रेन्स क्या करते हैं। ये जो नेगेटिव ग्रेन्स होते हैं यानी कि नेगेटिव अनाज होते हैं, ये हमारी बॉडी पर बैड इफेक्ट्स डालते हैं, हमारी बॉडी को बीमार करते हैं, हमारी बॉडी को हैवी करते हैं। तो ये नेगेटिव ग्रेन्स करते हैं। जो न्यूट्रल ग्रेन्स होते हैं वो हमारी हेल्थ के लिए तो ठीक होते हैं, यानी कि अगर हम हेल्दी है तो हम हमेशा हेल्दी रहेंगे, हमारी तबीयत ख़राब नहीं होगी। लेकिन अगर हमारी तबीयत ख़राब है, अगर हमें कुछ हो गया है, हमें कुछ बीमारी लग गई है, तो ये जो न्यूट्रल ग्रेन्स है ये उसको हील नहीं करते, लेकिन ये सिर्फ हमारे हेल्थ के मेंटेनेंस को बरकरार रखते हैं, मेंटेन करके रखते हैं। इस तरह से ये न्यूट्रल ग्रेन है। अब हम बात करते हैं पॉजिटिव ग्रेन्स की। ये जो पॉजिटिव ग्रेन्स है, पॉजिटिव ग्रेन्स के अंदर एक हीलिंग प्रॉपर्टी होती है कि हमें कोई भी बीमारी हो, कितनी भी ज़बरदस्त क्रॉनिक बीमारी हो, उसको ये हील करता है। इसके अंदर ज़बरदस्त प्रोटीन और आयरन पाया जाता है जो कि दुनिया के प्योरेस्ट फॉर्म में होता है, जो सबसे प्योरेस्ट फॉर्म होता है वो इसके अंदर पाया जाता है। तीसरा, इसके अंदर मिथाइनिन और लाइसिन ये पाया जाता है जो हमारी स्किन को ज़बरदस्त बनाकर रखता है। और इसके अलावा इसके अंदर विटामिन डी और कैल्शियम का ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन होता है और उसके बाद ये हमारे ब्रेन, स्किन, ब्लड और बोन के लिए ज़बरदस्त होता है। तो इतनी सारी क्वालिटी इस पॉजिटिव ग्रेन्स में है। तो जब आपने जाना कि इतनी सारी क्वालिटी पॉजिटिव ग्रेन्स में है, तो अब ज़रूर ये जानना चाहेंगे कि एक्चुअली पॉजिटिव ग्रेन्स होते क्या हैं और कौन से पॉजिटिव ग्रेन्स हैं। तो सबसे पहले हमें ये जानना चाहिए कि पॉजिटिव ग्रेन्स किसको कहा जाता है, क्यों होते हैं ये। तो देखिए, बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला मैं आपको बता दूं कि जो भी अनाज है उस अनाज में फाइबर भी पाया जाता है और कार्बोहाइड्रेट कार्ब्स भी पाए जाते हैं। आपको करना सिर्फ ये है कि जिस अनाज का फाइबर और कार्बो रेशो सिंगल डिजिट में हो, यानी कि 10 से कम हो, वो पॉजिटिव यानी कि वर्ल्ड का बेस्ट अनाज है। जी हाँ, एक बार और सुनिए, जिसका कार्बोहाइड्रेट और फाइबर इसका रेशो 10 से कम हो, यानी कि सिंगल डिजिट में हो, 9 तक हो, तो वो दुनिया का बेस्ट अनाज है। वो आपकी बीमारियों को ठीक करेगा, आपको हमेशा हेल्दी रखेगा।
और ये उसका रीज़न ये है कि वो जो अनाज होता है वो हमारे ब्लड के अंदर जो ग्लूकोज होता है उसको बहुत धीरे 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 रिलीज करता है। क्योंकि बीमारियों की जो मेन जड़ है वो मैं आपको बताता हूँ। हमारे बॉडी के अंदर पाँच लीटर ब्लड होता है। पाँच लीटर ब्लड में पाँच ग्राम शुगर यानी कि चीनी की आवश्यकता पड़ती है। शुगर जो ग्लूकोज होता है उसकी आवश्यकता होनी है। पाँच ग्राम का मतलब है एक चम्मच। तब होता यह है कि जब हमारी बॉडी में शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो हमारा जो ब्लड है वो गाढ़ा हो जाता है। और हमारे ब्लड का क्या काम है? हमारे ब्लड का काम है ऑक्सीजन को लेकर जाना और कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर आना। लेकिन जब हमारा ब्लड बहुत गाढ़ा हो जाता है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर वापस नहीं आ पाता और भारी होने की वजह से, ब्लड भारी होने की वजह से वो कार्बन डाइऑक्साइड नीचे बैठ जाता है, वो नहीं आता और हमारी बॉडी के अंदर गंदगी, वो टॉक्सिन जमने लगती है और यही एक सबसे बड़ा कारण होता है हमारी बीमारियों का। तो अगर हमारे ब्लड में ग्लूकोज बहुत सही मात्रा में है तो हम कभी बीमार नहीं पड़ेंगे, हमें कभी ये सब परेशानियां नहीं होंगी। तो अब हम सबसे पहले जानते हैं नेगेटिव ग्रेन्स के बारे में कि नेगेटिव ग्रेन्स कौन से हैं। देखिए, वीट और पैडी राइस, गेहूं और ये पैडी राइस चावल, ये दोनों जो हैं बिल्कुल नेगेटिव ग्रेन्स है। उसका रीजन देखिए, ये मैंने आपको जितने भी आप देख रहे हैं यहाँ पर ये न्यूट्रिशनल फैक्ट्स जो हैं सारे लिखे हुए हैं कि इसके अंदर मिनरल कितना है, कार्बोहाइड्रेट कितना है, प्रोटीन कितना है, कैल्शियम कितना है, फाइबर कितना है। अगर आप देखेंगे तो ये जो वीट है, गेहूं है, इसके अंदर 76.2 ये कार्बोहाइड्रेट है, फाइबर 1.2 है। तो अगर हम इसका रेशो निकालेंगे तो ये निकलेगा 63.50। हमें कितना चाहिए था, मैंने आपको बताया था पॉजिटिव और बेस्ट ग्रेन वो है जिसका जो रेशो है वो 10 से कम होना चाहिए, यानी कि 9 तक होना चाहिए। इसका कितना है 63.5। अगर हम पैडी राइस की बात करते हैं तो 79 ये है, 0.2 ये है, तो ये कितना निकला 395। जी हाँ, चाहिए कितना 9 तक है, कितना 395। इसलिए ये नेगेटिव ग्रेन्स यानी कि नेगेटिव अनाज है। अब हम बात करते हैं न्यूट्रल ग्रेन्स की। न्यूट्रल ग्रेन्स के बारे में, न्यूट्रल अनाज के बारे में मैंने आपको बताया था, ये वो होते हैं जो हमें, अगर हम स्वस्थ हैं तो स्वस्थ रहेंगे, लेकिन अगर हम बीमार पड़ गए तो इसके अंदर वो हीलिंग प्रॉपर्टी नहीं है जो हमें ठीक कर दे। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, देखिए कौन कौन से है ये, pearl millet, finger millet, proso, great millet और देसी कॉर्न मक्का, जिसको मैंने हिंदी में भी आप देखिए यहाँ पर लिख दिया है। ये बाजरा है, रागी है, चना है, बाजरा, मक्का, ज्वार और मड़ुआ, ये जो ईस्ट में पाया जाता है वो है। तो ये जो मिलेट है, ये जितने भी आप देख रहे हैं, ये मिलेट जो है सारे के सारे, ये हमारे न्यूट्रल मिलेट है। और इसका जो कार्बोहाइड्रेट और फाइबर रेशो होता है वो 20.192 56.91 होता है, जबकि होना क्या चाहिए, होना चाहिए 9 तक, यानी कि 10 से कम। तो अब हम बात करते हैं पॉजिटिव मिलेट्स की। ये पॉजिटिव मिलेट्स कौन से हैं, देखिए foxtail millet, barnyard millet, kodo, lentil और ब्राउन टॉप। ये पॉजिटिव मिलेट्स हैं, जिसको अगर आप हिंदी देखें तो ये कंगनी, कोदरा, कुटकी, सांगवा और हरी कंगनी, ये जो है ये सारे आप देख रहे हैं। इसका कार्बोहाइड्रेट कितना है 60.6 और फाइबर इसका 8 है, तो इसका 7.57। तो ये जितने भी मिलेट्स हैं, ये पांचों मिलेट, ये पॉजिटिव मिलेट है, ये दुनिया के बेस्ट मिलेट हैं।
और इसका जो कार्बोहाइड्रेट और फाइबर रेशो है वो 5.5 टू 7.57 मैक्सिमम है, यानी कि these are the best grain in the world. उसका रीज़न एक और भी है कि इनके अंदर ना कोई पेस्टिसाइड्स होता है, ना कोई केमिकल होता है, किसी तरह कोई मिलावट नहीं, क्योंकि वहाँ पर इनकी ज़रूरत पड़ती ही नहीं है। बिना पेस्टिसाइड्स के, बिना केमिकल के ये पैदा हो जाते हैं और इसीलिए ये दुनिया के वर्ल्ड के बेस्ट अनाज में से आते हैं। ये मैंने आपको पूरा चार्ट दे दिया। ये जो चार्ट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें मैंने जो पॉजिटिव ग्रेन्स है वो भी दे दिए हैं, न्यूट्रल ग्रेन्स है वो भी दे दिए हैं और जो नेगेटिव ग्रेन्स है वो भी दे दिए हैं। ये सारे के सारे ग्रेन्स मैंने आपको दे दिए हैं। यहाँ पर इसके न्यूट्रिशनल फैक्ट्स क्या है और नेम, ग्रेन का नेम क्या है वो सब दिया हुआ है। आप इन्हें देख सकते हैं, आप इन्हें पढ़ सकते हैं। तो आजकल जितने भी न्यूट्रिशनिस्ट आ रहे हैं, जितने भी डाइटिशियन आ रहे हैं, वो अक्सर ये बातें करते हैं कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आपके अंदर लो कार्ब्स होना चाहिए, नो कार्ब्स होना चाहिए, हाई कार्ब्स होना चाहिए। मीन्स वो बात करते हैं हाई कार्ब्स की, वो बात करते हैं लो कार्ब्स की और वो बात करते हैं नो कार्ब्स की। लेकिन मेरे हिसाब से कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें एनर्जी उसी से मिलती है। अगर हम एनर्जेटिक रहना चाहते हैं, अगर हम काम करना चाहते हैं, तो हमें कार्ब्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ना ही हमें लो चाहिए, ना ही हमें नो चाहिए, ना ही हमें हाई चाहिए। हमें क्या चाहिए? हमें स्लो कार्ब्स चाहिए। हमें वो अनाज खाना चाहिए जो कार्बोहाइड्रेट बहुत slow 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 release करता हो। जैसे अगर आपने गेहूं चावल खाया तो गेहूं चावल खाते ही आपकी बॉडी के अंदर से आधे से एक घंटे के अंदर अंदर 30 से 40 ग्राम जो है ग्लूकोज आपकी ब्लड में आ जाता है। लेकिन अगर आप ये मिलेट्स खाते हैं, क्योंकि जो श्री धान्य पॉजिटिव मिलेट्स जो बोले हैं, अगर आप ये मिलेट खाते हैं, इसकी रोटी खाते हैं, इसकी खिचड़ी खाते हैं, इसका दलिया खाते हैं, तो वो जो आधे से एक घंटे के अंदर वो जो इतना ग्लूकोज निकल के आता है, मिलेट्स के ग्लूकोज धीरे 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 आठ घंटे में, जी हाँ आठ घंटे में निकल धीरे धीरे रिलीज होता है। थोड़ा सा रिलीज होगा, इतने में हम काम करके उसको एनर्जी को कंज्यूम कर लेते हैं, फिर रिलीज होगा, फिर कंज्यूम कर सकते हैं। तो इससे क्या होता, हमारा ब्लड जो है गाढ़ा नहीं होता, हमारे ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बहुत ज़्यादा नहीं आती और हमें डायबिटीज़ की प्रॉब्लम नहीं होती और जितनी भी और बीमारियां हैं वो सब परेशानियां नहीं होती। इसलिए ये पॉजिटिव मिलेट्स कहा गया है। और अगर मैं बात करता हूँ एनवायरनमेंट के हिसाब से, तो आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश में गेहूं चावल उगाने में जितने पानी लगता है, सपोज दस हज़ार लीटर या दस लाख लीटर पानी लगता है, तो उतने पानी से में अगर हम मिलेट उगा दें तो ये पूरा वर्ल्ड इस मिलेट को खाकर अपना पेट भर सकता है और स्वस्थ रह सकता है। लेकिन वो स्वस्थ रहेगा तो लोगों के धंधे कैसे चलेंगे, इसलिए इसको कोई बताता नहीं है, इसलिए इसकी कोई प्रमोशन नहीं होती है। और ये जो पांचों मिलेट हैं, इन मिलेट से आप रोटी, चीला, इडली, पराठा, डोसा, खीर, उपमा, पुलाव, खिचड़ी, ये सब बनाकर बहुत आसानी से इसे खा सकते हैं। और ये सब बना के आप इसे सब्जी, दाल या अचार से खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं सालों से खा रहा हूँ, मैंने फर्मेंटेड भी बहुत खाया और आप खा सकते हैं। इस मिलेट्स के आप लड्डू भी बना सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू बनते हैं, आप उन्हें भी बना सकते हैं। अब बात आती है कि ये मिलेट्स मिलेंगे कहाँ से, तो मैं आपको बता दूं, अगर आप ऑनलाइन जाएंगे, ऑनलाइन पर आप लिखिए अनपॉलिश्ड मिलेट, जी हाँ, आपको पॉलिश्ड नहीं, ध्यान रखिए, अनपॉलिश्ड मिलेट्स आपको लेने हैं। और ये पाँच के जी जो है 900 टू 950 तक आता है। एक्चुअली इसका जो कॉस्ट पाँच किलो का है, करीब एक सौ बीस रुपये से लेकर एक सौ पचास रुपये ऐसे किलो मिलता है। तो ये एवरेज लगाएंगे तो करीब 400 से 500 रुपये के बीच में पाँच किलो आता है। लेकिन डिलीवरी कॉस्ट इसकी डबल हो जाती है, क्योंकि ये आंध्र प्रदेश में ज़्यादा होता है, वहाँ से आता है। पंजाब पंजाब में अब थोड़ा सा खेती विरासत मिशन वालों ने पंजाब में हुआ है, तो अभी धीरे धीरे आना शुरू हुआ है, क्योंकि आप लोग से डिमांड नहीं मिलती है, और जब डिमांड नहीं मिलती है तो इसलिए इसके पैदावार नहीं हो रही। जब हम लोग डिमांड करेंगे तो इसकी पैदावार बढ़ेगी और इसका रेट बहुत सस्ता हो जाएगा। तो फिर भी मैं आपको बता दूं कि जो पाँच किलो है 900 टू 950 मिलेगा। अब आपको लगेगा कि ये महंगा बहुत है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर एक किलो गेहूं में चार से पाँच लोग खाते हैं, चार से पाँच लोग के खाने में एक किलो गेहूं लगता है, तो एक किलो मिलेट्स में कम से कम दस से बारह लोगों का पेट भर जाता है। जी हाँ, ये बहुत हैवी होता है, ये बहुत भारी होता है, बड़ी जल्दी पेट भरता है, क्योंकि फाइबर इसके अंदर बहुत ज़्यादा होता है। तो इसीलिए इसकी कॉस्टिंग आपको उसी लगभग पड़ेगी, ये आपको महंगा नहीं पड़ेगा। और मैं यहाँ पर ये बता दूं आपको कि ये कैसे बनता है। आप YouTube पर लिखेंगे ना मिलेट्स रेसिपी, तो बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर आ जाएंगी। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने डाला हुआ है इसको, मिलेट्स की रेसिपी, बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी, चाहे वो ब्रेकफास्ट के लिए हो, चाहे वो लंच के लिए हो, चाहे वो डिनर के लिए हो, चाहे वो और किसी भी तरह की मिठाई के लिए हो, वो सब रेसिपी उसमें डाली हुई है। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और इस मिलेट्स के लिए मैं थैंक्स करना चाहूँगा डॉक्टर खादर वली जी का। जी हाँ, डॉक्टर खादर वली वो फूड साइंटिस्ट हैं जो कि यूएस में थे, लेकिन यूएस को छोड़ के वो इंडिया आए। इंडिया पर आकर उन्होंने 25 साल तक रिसर्च किया और हमको, हमारे देश को दिया ये पांच मिलेट्स, और इन्हें मिलेट्स मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। इन्हें काफ़ी सारे अवार्ड्स मिले हैं और इनकी एक लाइन आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए। इनका कहना है कि अगर आपका फूड गलत है तो कोई भी मेडिसिन आपको ठीक नहीं कर सकती, और अगर आपका फूड सही है तो आपको किसी भी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है। और ये बिल्कुल सही है। मैंने अपने आप को ठीक किया और मैंने हज़ारों पेशेंट को ठीक किया इसी फार्मूले से कि जिस तरह से डीआईपी डाइट से, इन मिलेट से हम लोग हज़ारों पेशेंट को ठीक कर रहे हैं, तो आप हमेशा मिलेट्स खाकर स्वस्थ रह सकते हैं। और अगर आप और स्वस्थ रहना चाहते हैं तो हमेशा ध्यान रखिए कि जो हमारे पूर्वज हैं, अगर हमने ये सीख लिया कि हमारे पूर्वज क्या खाते थे, अगर हम वो खाने लगे तो हम कभी भी बीमार नहीं पड़ेंगे, क्योंकि हमने अपने पूर्वजों को भुला दिया है। इसलिए आज साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, हम इतने पढ़े लिखे हो गए हैं कि हम हमेशा बीमार ही पड़े रहते हैं, हर घर में बीमारी है। तो प्लीज़ हमें अपने पूर्वजों को फॉलो करना चाहिए, वो क्या खाते थे, अगर हम वो खाएंगे तो ज़रूर ठीक होंगे। और हमारे पूर्वज ये मिलेट्स ही खाते थे, जो मैंने आपको ये पांचों मिलेट बताए हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें, ताकि इस देश में मिलेट्स की डिमांड क्रिएट होगी और जब डिमांड होगी तब पैदावार बढ़ेगी और इस तरह से एक बहुत अच्छी चीज़ हम बहुत सस्ते में खा पाएंगे, क्योंकि ये जो अनाज है ये सबसे ज़्यादा हमारे घरों में खाए जाते हैं और ये जो बीमारी का बहुत ज़बरदस्त कारण है वो यही अनाज है। आपको ये वीडियो कैसी लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, अपनी कोई भी क्वेरी हो उसमें लिखें। मेरी टीम आपको अपलोड होने के दो घंटे के अंदर अंदर वो जितने भी क्वेरीज होंगी उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। आने वाली वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि हमें कौन सा तेल खाना चाहिए, कोल्ड प्रेस खाना चाहिए या कच्ची घानी खाना चाहिए, ये क्या होता है, कैसे बनता है, क्या इसके अंदर हमें देखना चाहिए और कौन सा तेल हमारे नुकसानदायक है, कौन सा फ़ायदेमंद है। बहुत अच्छी वीडियो है, मिस ना करें। चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। जल्दी मिलता हूँ, तब तक मिलेट्स को ज़रूर परचेज करके खाइए और कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, कुछ महीने बाद लिखिए ज़रूर कि आपको कैसा लग रहा है, आपकी तबीयत अब कैसी है। मेरी गारंटी है कि अगर आपको जितनी परेशानियां हैं सारी परेशानियां आपकी दूर हो जाएंगी इस मिलेट्स के खाने के। जल्दी मिलता हूं, तब तक अपना ध्यान रखिए, फैमिली और रिश्तेदारों का और दोस्तों का विशेष ध्यान रखिए। नमस्कार।